दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिसकस करेंगे SOHC और DOHC के बीच में क्या-क्या डिफरेंसिस होते हैं SOHC का मतलब है Single Overhead Camsoft और DOHC का मतलब है Dual Overhead Camsoft जैसा कि हमें पता है कि Camsoft का इस्तेमाल हम राइट टाइम पर इंजन में इनलेट और एक्जोस्ट वालव की ओपनिंग और क्लोजिंग के लिए करते हैं और Camsoft को हम Chen Drive, Belt Drive के दुआरा Cranksoft की मदद से इसको Rotate किया जाता है अब बात करते हैं कि ये दोनों वाल्व मेकेनिजम किस परकार से एक दूसरे से अलग हैं इन दोनों वाल्व मेकेनिजम के अगर बात करें ये दोनों अपनी जबरदस्ट performance के लिए जाने जाते हैं लेकिन फिर भी इनके बीच में कुछ factor के आधार पर हम देखेंगे कैसे ये एक दूसरे से अलग है ये diagram अगर आप देखें ये single overhead camshaft का है जैसा की नाम से पता चलता है single overhead मतलब की इसमें हम inlet और exhaust valve को operate करने के लिए single camshaft का इस्तेमाल करते हैं सिर्फ एक ही camshaft हम use करते हैं और इसमें अलग से जो component देखें यहां पर ये rocker arm इसमें लगी होती है और जो dual overhead camshaft, dual मतलब की दो इसमें inlet और exhaust इन दोनों के लिए अलग-अलग independent camshaft इस्तेमाल करते हैं inlet valve के लिए अलग camshaft होती है और exhaust valve के लिए अलग camshaft होती है मतलब की इस case में हम दो camshaft का इस्तेमाल करते हैं लेकिन इस case में rocker arm का इस्तेमाल नहीं किया जाता और यहां पर जो opening और closing होती है valve की वो cam lobes की मदद से होती है जो camshaft पर लगे होते हैं इसके बाद बात करते हैं valves per cylinder इसका मतलब यह है कि जो soc है इस case में per cylinder दो valves भी हो सकते हैं जिसमें एक intake valve होगा तो दूसरा exhaust valve होगा जो एक arrangement और है थ्री valves per cylinder थ्री valves per cylinder का मतलब है कि इसमें हम दो intake valve और एक exhaust valve की arrangement को भी use कर सकते हैं इसके अत्रिक फोर valves per engine cylinder मतलब कि इसमें हम दो intake valve और दो exhaust valve का इस्तेमाल कर सकते हैं यह arrangement इसमें हम use कर सकते हैं valves की लेकिन जो DOHC है इसमें हम सिरफ फोर valves per cylinder मतलब दो intake valve और दो exhaust valve की arrangement का इसमें हम इस्तेमाल करते हैं पर cylinder अब बात करते हैं डिजाइन की डिजाइन सिंपल ओवरहेड कैंप साफ्ट का दो डिजाइन है वो इतना ज़्यादा complex नहीं होता लेकिन जो dual overhead camshaft है इसका डिजाइन में complexity होती है इसके बाद बात करते हैं valve timing की valve timing की बात करें single overhead camshaft की case में जो valve timing है वो disturbed हो जाती है और इसके अतरिक्त हगरम बात करें जो dual overhead camshaft है इस case में valve timing अच्छी रहती है disturb नहीं होती valve train mass SOHC के case में जो valve train mass होता है वो कम होता है जबकि dual overhead camshaft में वो ज़्यादा होता है torque की अगर बात करते हैं initial torque SOHC के case में ज़्यादा produce होता है जबकि dual overhead camshaft के case में कम produce होता है airflow की अगर हम बात करते हैं single overhead camshaft में airflow कम होता है combustion chamber में जबकि जो dual overhead camshaft है इसमें ज़्यादा होता है क्योंकि dual overhead camshaft के प्रयोग से जो valve की जो lift है वो हमें बढ़िया मिलती है जिसके प्रिणाम सवरूप combustion chamber में हमें improved air flow मिलता है SOHC के comparison में और air flow restriction कम होने के कारण DOHC जो engine होता है उसमें कम displacement होती है जिससे ज़्यादा horse power generate होती है उसके बाद बात करते हैं performance अब performance की बात करें जो DOHC है ये तो improved version है SHOHC का तो DOHC की performance ज़्यादा बढ़िया होती है as comparison to SOHC weight की बात करते हैं तो single overhead camshaft का जो weight है वो कम होता है और जो dual overhead camshaft है इसमें ज़्यादा number of components का इस्तिमाल किया जाता है जिसके प्रिणाम सवरूप इसका weight ज़्यादा होता है maintenance की अगर बात करते हैं maintenance single overhead camshaft की maintenance करना आसान होता है in case of failure लेकिन DOHC के case में ज़्यादा component होते हैं design complexity होने के कारण इसकी maintenance करने में time भी ज़्यादा लगता है और थोड़ा सा ज़्यादा costly भी होता है noise की बात करते हैं जो operation होता है जो working होती है HOC के case में noise थोड़ा ज़्यादा produce होता है जबकि DOHC के case में working के दुरान noise बहुती कम produce होता है spark plug location की अगर हम बात करें जैसा कि हम इस diagram में देखें जो single overhead camshaft है वो एक प्रकार से center में लगी होती है तो इस case में spark plug को mount करने में थोड़ी दिक्कत रहती है और इस case में जो top of cylinder head है वहाँ पर spark plug को mount किया जाता है लेकिन DOHC के case में जो camshaft है वो अगर हम देखें वो एक प्रकार से corner पे लगी होती है बीच में पूरा space होता है और spark plug को बहुती बढ़िया तरीके से mount किया जा सकता है कोस्ट की अगर हम बात करते हैं जो single overhead camshaft है इसकी कोस्ट कम होती है जबकि dual overhead camshaft की कोस्ट है जो वो ज़्यादा होती है दोस्तों जो DOHC है एक परकार से इसे बाद में बनाया गया है तो इसकी जो volumetric efficiency है वो भी ज़्यादा होती है तो आज हमने इस वीडियो में आपके साथ discuss किया single overhead camshaft और dual overhead camshaft के बीच में क्या क्या differences होते है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा आप इसको like कर सकते हैं share कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ students के साथ जल्दी हाजर होते एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद आपका दिन सुब रहे झाल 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 झाल